और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने आज Madhya Pradesh में जबलपुर का दौरा किया। इस मौके पर प्रधानमंत्री ने रोड शो भी किया, जिसके दौरान प्रधानमंत्री के दे, को देखने के लिए बड़ी संख्या में लोग सड़कों पर उमड़े।
महापुरुष जन्मे जहां लिए धर्म की जोत, कोख धन्य उस माई की, बाप धन्य वो होए, सुत जिसका निर्मल हृदय धर्म विहारी होए।
इनमें महिलाओं की तादाद भी अधिक थी। सड़क के दोनों ओर बड़ी संख्या में खड़े लोग प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का पुष्प वर्षा के साथ हाथ हिलाकर और नारे लगाकर स्वागत कर रहे थे। प्रधानमंत्री ने भी गर्मजोशी के साथ लोगों का अभिवादन किया और आभार जताया।
भारत के माननीय प्रधानमंत्री महोदय, जो कि राष्ट्र धर्म को सर्वोपरि मानकर देश को लगातार विकास की ओर अग्रसर कर रहे हैं, विश्व पटल पर भारत के नाम को ऊंचा उठा रहे हैं, हम सभी के बीच आप उपस्थित हैं।
इससे पूर्व जबलपुर में एक जनसभा को संबोधित करते हुए प्रधानमंत्री ने कहा कि Madhya Pradesh को कृषि के क्षेत्र में भाजपा ने टॉप पर पहुंचा है और अब उद्योग के क्षेत्र में भी Madhya Pradesh तेजी से आगे बढ़ रहा है। प्रधानमंत्री ने कहा कि कांग्रेस की सरकारें भ्रष्टाचार और जनता की सहूलियतों को लूट करके देश और प्रदेश को नुकसान पहुंचाए, पहुंचाती थी। भाजपा के आने के बाद भ्रष्टाचारियों पर कार्रवाई होते देखकर कांग्रेस और अन्य विपक्षी दलों में घबराहट पैदा हो गई है।
जब आपने हमें सेवा करने का मौका दिया तो कांग्रेस सरकार की बनाई उन भ्रष्ट व्यवस्थाओं को बदलने का हमने एक अभियान चलाया। उधर भी स्वच्छता अभियान चला दिया। हमने टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करके करीब करीब 11 करोड़ जी नामों को हमने सरकारी दफ्तरों से हटाया। ये 11 करोड़ नाम कौन से थे? ये वो नाम थे जिनका कभी जन्म ही नहीं हुआ था, लेकिन सरकारी दफ्तर से खजाना लूटने का रास्ता बन गया था। ये 11 करोड़ फर्जी नाम जो सच्चे गरीब लोग हैं, असली गरीब लोग हैं, उनका हक छीन करके खजाना लूटने का काम हो रहा। 2014 में आने के बाद ये मोदी ने सब कुछ साफ कर दिया।